रूप गोस्वामी पाद उपदेशामृतम में सतपुरुषों के आश्रय की चर्चा किए। उपदेशामृतम एक बड़ा ही उत्तम ग्रंथ है, लघु ग्रंथ है, जिसमें केवल ग्यारह श्लोक हैं। ग्यारह में अंतिम तीन श्लोक राधा कुंड की महिमा के हैं और प्रारंभ में जो आठ श्लोक हैं उनमें सैद्धांतिक चर्चा है। तो उनमें जो आठवां श्लोक है, श्री रूप गोस्वामी पाद कहते हैं, तन्नाम रूप चरितादि सुकीर्तनाननु स्मृत्योरनुक्रमेण रसना मनसी नियोज्य तिष्ठन ब्रजे तदनुराग जनानुगामी कालम नयेद अखिलमित्युपदेश सारम। संपूर्ण सिद्धांतों का सार, संपूर्ण शास्त्रों का सार श्री रूप गोस्वामी पाद बताते हैं कि क्या करना चाहिए साधक को। तन नाम रूप चरितादि सुकीर्तनाननु, श्री ठाकुर जी के नाम संकीर्तन में अपनी जिह्वा को लगा दे, उनके लीला स्मरण में, उनके गुण स्मरण में, उनके रूप स्मरण में अपने मन को लगा दे। तन नाम रूप चरितादि सुकीर्तनाननु स्मृत्योरनुक्रमेण रसना मनसी नियोज्य, और श्री ठाकुर जी के धाम में ब्रज में वास करे। तिष्ठन ब्रजे, कैसे वास करे? तदनुराग जनानुगामी, जो श्री ठाकुर जी के अनुरागी जन हैं, उनके जो प्रिय जन हैं, उनके आनुगत्य में। यह महत्वपूर्ण पद है। अन्य समस्त साधन यदि स्वतंत्र रूप से किए जाएं तो कभी-कभी पतन की भी आशंका रहे है, इसलिए महत्पुरुषों को आश्रय अनिवार्य है। तो रूप गोस्वामी पाद कहते हैं, तिष्ठन ब्रजे धाम में रहे, तदनुराग जनानुगामी, श्री ठाकुर जी के अनुरागी जन हैं, उनके आनुगत्य में कालम नयेद इति अखिल उपदेश सारम, इस प्रकार से अपने संपूर्ण समय को व्यतीत करे। यही समस्त उपदेशों का, सिद्धांतों का सार है। या के बाद कुछ भी कहने सुनने के लिए शेष नहीं रहता। तो इसमें हम लोगों की चर्चा चल रही थी तदनुराग जनानुगामी, श्री ठाकुर जी के जो प्रिय जन हैं उनके आश्रय में, उनके चरण तल का आश्रय लेकर के धाम में वास करे।
कल जड़ भरत जी का प्रसंग आया था। जड़ भरत जी महाराज ने ऋषभ पूर्व जन्म में जब ऋषभ नंदन थे, आराधना आरंभ की थी, समस्त ऐश्वर्य वैभव का परित्याग करके जंगल में चले गए। कितना उनका तीव्र वैराग्य था। और एक मृग शावक में आसक्ति हो जाने के कारण पुनः उनको दो जन्म और लेने पड़े। तो वहाँ पर आचार्यों ने लिखा कि ऐसा जड़ भरत जी के चरित्र में क्यों हुआ? श्री भरत जी के चरित्र में इतना बड़ा त्यागी तपस्वी महापुरुष गृह परिवार को छोड़ करके चला आया, पत्नी पुत्र आदि को छोड़ करके चला आया। देवता भी जिस ऐश्वर्य की कामना करते थे वह ऐश्वर्य उनके पास में था और उसको मलवत जहु युवैव युवावस्था में उसका परित्याग करके चले आए। तो सुरेशित यानी देवता भी जिनको चाहते हैं, ऐसे स्त्री पुत्र आदि का परित्याग करके जंगल में आए और वहाँ एक मृग शावक में उनका चित्त अनुरक्त हो गया, बांधे गए। तो यह क्यों हुआ? तो संतन ने लिखी, आचार्य ने, कि जड़ भरत जी के जो श्री भरत जी की आराधना आरंभ हुई, वह में एक त्रुटि रह गई। स्वतंत्र आराधन किए थे, किसी महत्पुरुष का आश्रय नहीं लिए थे। यदि किसी महत्पुरुष का आश्रय लिया होता तो जिस समय मृग शावक में चित्त अनुरक्त हुआ तो वह महापुरुष बोध देते कि भरत क्या कर रहे हो, इसी के लिए घर छोड़ा है क्या? तो अध्यात्म की जो सर्वोत्कृष्ट उपलब्धि है, सभी ग्रंथन में जाको वर्णन किया गया, वह है महत्पुरुषन को आश्रय, संतों का आश्रय, यह अनिवार्य है। और जड़ भरत जी ने अपना अनुभव यही सुनाया था। अंत में जब रहुगण को उपदेश दिया तो रहुगण से कहा, रहुगण जी महाराज, रहुगण तत्तपसान याति न चेत जया निर्वपणाद गृहाद्वा। रहुगण, जिस तत्व की तुम चर्चा कर रहे हो, भगवत प्रेम की चर्चा कर रहे हो, उसको तपसा न यान्ति, केवल तपस्या करने से उसको प्राप्त नहीं कर सकते। रहो गण तत्तपसा न याति न चेत जया, यज्ञ कर लो, निर्वपणाद गृहाद्वा, अन्नदान कर लो, गृहगृहस्थी के नियमों का पालन कर लो, न छंदसा नैव जलाग्नि सूर्य, छंद वेदाध्ययन कर लो, वेद पाठ कर लो, जल की वरुण देव की उपासना कर लो, अग्नि की उपासना, अग्निहोत्र यज्ञ आदि कर लो, सूर्य की उपासना कर लो, परंतु जब तक महत्पुरुषों की चरण रज में अपने को अभिषिक्त नहीं करोगे, उनकी चरण रज का आश्रय नहीं लोगे, ये स्वतंत्र साधन तुमको कोई लाभ नहीं करा पाएंगे। रहो गणित तपसा न याति न चेत जया निर्वपणाद गृहादवा न छंदसा नैव जलाग्नि सूर्य बिना महत्पाद रजोभिषेकम। ये जितने भी साधन बताए और बिना महत्पाद रजोभिषेकम, महत्पुरुषों की चरण रज के बिना, महत्पुरुषों के आश्रय के बिना ये स्वतंत्र साधन कर लो जितने भी बताए, वह लाभ प्राप्त नहीं होगा। अथवा यही श्लोक का अर्थ जीव गोस्वामी जी ने दूसरा भी कियो। जीव गोस्वामी जी कह रहे हैं कि चारों आश्रमों के जो धर्म है, ब्रह्मचर्य आश्रम का धर्म विधिवत पालन किया, वेदाध्ययन किया, ब्रह्मचर्य का पालन किया, संतों का आश्रय नहीं लिया। गृहस्थ के जो धर्म है, अतिथि की सेवा की, अन्नदान किया, गृहस्थ के धर्मों का विधिवत पालन किया, परंतु संतों के चरणों का आश्रय नहीं लिया। वानप्रस्थ के जो धर्म है, वानप्रस्थ आश्रम में कंदमूल फलाहार लेकर के रहे, बड़ी तीव्र तपस्या की, कठिन साधना की, महत्पुरुषों के चरणों का आश्रय नहीं लिया। संन्यास आश्रम के जो नियम है उनको विधिवत पालन कर लियो, लेकिन महत्पुरुषों के चरणों का आश्रय नहीं लिया, तो यह सब निरर्थक हो जाएगा। रहो गणेश तपसा न याति, तपसा से श्री जीव गोस्वामी पाद वानप्रस्थ आश्रम को लेते हैं, वानप्रस्थ आश्रम का पालन कर दिया। निर्वपणाद गृहादवा, गृह त्याग करके चले गए, इससे संन्यास आश्रम को लेते हैं। छंद सा वेदाध्ययन कर रहे हैं, ब्रह्मचर्य आश्रम का पालन किया। गृहादवा, गृहादवा माने गृहस्थ का पालन किया। चारों आश्रमों का विधिवत पालन किया, परंतु संतों का आश्रय नहीं लिया, तो सब निरर्थक हो गया। इसीलिए संतों का आश्रय, महापुरुषों का चरणाश्रय अनिवार्य है। सबकी यही मान्यता है। नारद जी नारद भक्ति सूत्र में यही कहते हैं, तदेव साध्यताम तदेव साध्यताम महत्संगस्तु दुर्लभो अगम्यो अमोघश्च। महत्संग की साधना करो, महत्संग की साधना करो। ऋषभ देव जी अपने पुत्रों से यही कहते हैं, महत सेवाम द्वार माहुर विमुक्ति। पंचम स्कंद में पंचम अध्याय में ऋषभ देव जी कहते हैं, महत पुरुषों की जो चरणों की सेवा है वह मुक्ति का द्वार है। कपिल देव जी माता देवहूति से यही कहते हैं, संगस्ते स्वतते प्रार्थ्य, संतों के संग की कामना करो।
यहाँ तक कि भगवत प्राप्त महापुरुष भी संतों के संग की कामना करते हैं। कल भी चर्चा चली थी, भगवत प्राप्ति से भी जो आगे की स्थिति है, आगे का स्तर है, वह है भागवत प्राप्ति, संतों की सन्निधि। ध्रुव जी को भगवान का दर्शन हुआ तो भगवान से क्या मांगा? ये नहीं कहा कि आप निरंतर हमको दर्शन देते रहें, आपका दर्शन लाभ हुआ, बड़ी कृपा की, और इसी प्रकार से आप दर्शन देते रहें। नहीं, ध्रुव जी ने कहा, भक्तिम मोह प्रवहताम त्वयि में प्रसंगो भूयादनंत महताम अमलाशयानाम एनांज सोलवण मुर्व्यसनम भवाब्धिम नेस्य भवद गुण कथा मृतपान मत्तः। जो नित्य निरंतर आपकी भक्ति में संलग्न है, ऐसे अपने परम प्रेमी जनों का संग हमको दे दो, उनका संग हमको प्राप्त हो जाए। प्रहलाद जी को नृसिंह देव ने दर्शन दिया तो प्रहलाद जी ने क्या मांगा? भागवत जनों का संग। प्रहलाद जी कहते हैं, एवं निपतितम प्रभवाहि कूपे कामाभिकाम मनु यह प्रपतन प्रसंगात कृत्वात्मसात सुरर्षिणा भगवन गृहीता सोहम कथम न विसर्जे तव भृत्य सेवाम। अरे मैं तो इस संसार कूप में गिरा ही जा रहा था, लेकिन आपके ही जन श्री नारद जी महाराज ने मुझे अपना आत्मीय समझ करके, मुझे अपना समझ करके बचा लिया। तो मैं तब भृत्य सेवाम कथम विसर्जे, आपके भक्तों की सेवा को कैसे छोड़ सकता हूँ? अतः आप अपने भक्तों का सानिध्य प्रदान करें। ये भगवत प्राप्त महापुरुष संत संग की कामना कर रहे हैं। अरे और आगे चलिए, देखिए उद्धव जी महाराज। उद्धव जी महाराज तो नित्य निरंतर श्री ठाकुर जी की सन्निधि में रहते थे और शतककार लिखते हैं, उद्धव जी महाराज प्रतिदिन श्री ठाकुर जी की पाद संवाहन की सेवा करते थे, चरण दबाते थे। प्रतिदिन श्री ठाकुर जी के पाद संवाहन की सेवा प्राप्त थी। ठाकुर जी ने जब आग्रह किया तो ब्रज में आए, बोले प्रथम चलो दो तीन दिन वहां पर घूम आऊं, ब्रजवासियों को व्यापक ब्रह्म तत्व का बोध कराऊं, फिर चलाऊंगा यहाँ। और ब्रज में आए तो ठाकुर जी को भूल गए और क्या प्रार्थना करते हैं कि प्रभु अब तो एक कृपा कर दो, क्या? आशा महो चरण रेणु जुसाम हम श्याम। ठाकुर जी की नित्य सन्निधि प्राप्त थी, पर वो क्या कामना कर रहे हैं कि आसाम, आसाम माने मद दृष्टि गोचराणाम, जो ये मेरे दृष्टि पथ पे जो ये ब्रज देवियां हैं, आसाम हो चरण रेणु जुसाम हम श्याम वृंदावने किमपि, ये ऐसे तो मुझे अपनी चरण रज प्रदान नहीं करेंगी। वृंदावने यत किमप श्याम, आप कुछ भी बना देना, लता बना देना, कोई झाड़ी बना देना, कुछ भी बना देना, कोई वनस्पति बना देना, औषधि बना देना, वृंदावने यत किमप श्याम, यही नहीं कह रहा कि मुझे कोई मानव बना दो, यत किमप जो आप चाहें सो बना देना। वृंदावने आशा महो चरण रेणु जुसाम, लेकिन वहां बनाना जिस मार्ग से ये ब्रज देवियां निकलती हों और इनकी चरण रेणु चरण रेणु वहां पर पड़ती हों। आसाम महो चरण रेणु जुसाम हम श्याम वृंदावने यत किमपि गुल्मलतौ सधीनाम या दुस्तजम स्वजन मारे पथम चित्वा भेजुर मुकुंद पदवीम श्रुतभिर्मिमृग्याम। जिन्होंने दुस्त्यज आर्य पथ का परित्याग करके श्री ठाकुर जी में ऐसी अनन्य प्रीति प्रदर्शित की है, तो इन ब्रज देवियों की चरण रज मुझे प्राप्त हो जाए। यह कौन कह रहे हैं? वैदुष्य की दृष्टि से देखो तो साक्षात बृहस्पति जी के शिष्य उद्धव जी, नित्य जिनको श्री ठाकुर जी का सानिध्य प्राप्त है वह उद्धव जी। हरिपद पंकज संवाहनम रसम अनुभूय पूर्णोपि, शतकार कहते हैं श्री ठाकुर जी के चरण कमल को पदम संवाहन रसम अनुभूय उद्धवोपि, चरण तल का प्रतिदिन संवाहन करते थे, दबाते थे, ठाकुर जी की नित्य निरंतर सेवा में रहते थे। वह उद्धव जी यह याचना कर रहे हैं कि इन ब्रज देवियों की मैं चरण रज का भाजन बन जाऊं। कहने को तात्पर्य, सतपुरुषन को आश्रय, महत्पुरुषन को आश्रय इस अध्यात्म की सर्वोत्कृष्ट उपलब्धि है। उनकी चरण तल में पड़े रहो, नहीं तो स्वतंत्र साधन में समस्या भी है सके। यही था ना, जड़ भरत जी ने यही अंत में कहा रघुगण से, रघुगण जी महाराज, तपस्या आदि साधन करने से भी वह प्राप्त नहीं होगा बिना महत्पाद रजो अभिषेकम। महत्पुरुषों की चरण रज से अपने को अभिषिक्त करो। महत्पुरुषों के यहाँ क्या लाभ होगा? बोले यत्रोत्तम श्लोक गुणानुवाद प्रस्तूयते ग्राम्य कथा विगातः निषेव्यमाणो निधनम मुमुक्षो मतिम सतिम यच्छते वासुदेवे। मन है जी संसार में भी भटकता है, पूर्व के संस्कार हैं, बार बार संसार में जाता है, विषयों में जाता है। तो महत्पुरुषों के यहाँ जो नित्य निरंतर श्री ठाकुर जी की चर्चा चले, नित्य निरंतर श्री ठाकुर जी की लीलाओं का वर्णन हो, तो उनके प्रभाव से निषेव्यमाण, जाकर के केवल बैठ जाओ, वहाँ की तो वह कथा कहेंगे, ठाकुर जी की चर्चाओं का वर्णन करेंगे, वह स्वतः कर्णरंध्र से प्रविष्ट होगी और हमारे अंतःकरण में प्रवेश होकर अंतःकरण का जो मालिन्य है उसको दूर कर देगी। कोई श्रम नहीं करना, बैठ जाओ। तो निषेव्य माणो निधनम मुमुक्षु अनुदिनम मतिम सतिम यच्छते वासुदेवे। मति को शुद्ध करके, बुद्धि को शुद्ध करके श्री ठाकुर जी में लगा देगी। रहुगण, मुझसे यही त्रुटि हो गई थी। मैं भी पहले बहुत बड़ा राजा था। अहम पुरा भरतो नाम राजा, और मेरा वैराग्य कितना तीव्र था। दृष्टश्रुता संगवंद, जितने भी देखने सुनने में जो विषय आते हैं उनकी आसक्तियों से सर्वथा मुक्त था। आराधनम भगवता ईय मानो, ठाकुर जी के आराधन में तत्पर था, लेकिन मृगो भवम मृग संगाद अथार्था, एक मृग शावक में मेरी आसक्ति हो गई और वाही आसक्ति के कारण मैं मृग होना पड़ा मुझे, और पुनः ही द्वितीय जन्म लेना पड़ा, दो जन्मों का व्यवधान आ गया। मन का कभी भरोसा नहीं करना चाहिए, अंतिम समय तक मन का भरोसा नहीं करना चाहिए, पता नहीं कब धोखा दे दे। सर्वस्व का परित्याग करके आए और यहाँ मृग शावक में आसक्ति हो गई, ये मन ने धोखा दे दिया। जीव गोस्वामी जी ने तत्व संदर्भ एक ग्रंथ है जीव गोस्वामी जी का, वहां पर जड़ भरत जी को मूर्छित कसाय भक्तों में लिया गया। दो प्रकार के भक्त बताए, निर्धूत कसाय और मूर्छित कसाय। निर्धूत कसाय का तात्पर्य जिनके कसाय राग द्वेष आदि की वृत्तियां सर्वथा निवृत्त हो चुकी हैं, सर्वथा जिनके कसाय दग्ध हो चुके हैं, जैसे सुखदेव जी आदि, उनको कहीं किसी प्रकार का भय नहीं है, कहीं चले जाएं कहीं रहें, किसी प्रकार का भय नहीं है। ये भय निर्धूत कसाय। और जड़ भरत जी आदि जो भक्त हैं उनको श्री जीव गोस्वामी जी ने लिया है मूर्छित कसायों में। जैसे कोई शत्रु है, एक तो शत्रु को आपने मार दिया, मर गया, अब वो शत्रु कोई आपको क्षति नहीं पहुंचा सकता। लेकिन दूसरा शत्रु मूर्छित हो गया और आपने सोच लिया वह मर गया, मूर्छित हुआ है, पुनः वह मूर्छा से उठेगा, आपके ऊपर प्रहार कर देगा। तो जड़ भरत जी के कसाय मूर्छित कसाय थे, निर्धूत कसाय नहीं थे। और वह कसाय जैसे ही निमित्त, क्योंकि राजा थे, प्रजा पे सहज दया करना ये सब उनकी वृत्ति में था, तो वह कसाय जैसे ही निमित्त पाया, उस मृग को दयनीय अवस्था में देखा, तो वह कसाय जागृत हो गई और वह कसाय बंधन के हेतु बन गए।
मूर्छित कसाय में, जैसे मूर्छित शत्रु, जटायु का युद्ध हुआ रावण से, रावण को मूर्छित कर दिया एक घड़ी के लिए। और जब मूर्छा से रावण जागा तो पुनः तलवार उठाई और तलवार से जटायु जी के पंखों को काट दिया। तो कसाय मूर्छित मूर्छित कसाय पुनः कब अपने निमित्त को प्राप्त करके पुनः उत्थित हो उठे, पुनः अपने स्वरूप में आ जाएं, कहीं विश्वास नहीं किया जा सकता। नारद जी ने लिखा नारद भक्ति सूत्र में, तरंगायिता अपि समुद्रायंती दुस्संग सर्वथैव परित्याज्य। जो कसाय साधन के प्रभाव से, सत्संग के प्रभाव से तरंगायित हो गए हैं, पहले हमारे समुद्र के समान थे, अनंत दे जो कसाय राग द्वेष की वृत्तियां वह साधन के प्रभाव से सूक्ष्म हो गई, तरंगायित हो गई। लेकिन यदि निमित्त कोई उनको मिल गया वैसा, तो तरंगायता अपि समुद्रायंती, वो तरंगाकार वही वृत्तियां पुनः समुद्राकार में परिणत हो जाएंगी, पुनः वह कसाय अपने स्वरूप में आ जाएंगे। तो मृत्यु पर्यंत या मन को भरोसा नहीं करना चाहिए, पता नहीं कब कहाँ कैसे पटक दे। तो सदा सर्वदा श्री ठाकुर जी के चिंतन में तल्लीन रहे, सतपुरुषों का आश्रय लेकर के। पिंगला का चरित्र आता है, पूर्व जन्म में पिंगला को भी भगवत प्राप्ति हो रही थी। पूर्व जन्म की बड़ी तपस्विनी थी पिंगला, स्वतंत्र साधन आरंभ किया था, कोई पूर्व के संस्कार थे, ब्राह्मण घर में जन्म था, संतों का आना जाना था, सत्संग से मन में वैराग्य उदित हो आया। माता पिता आदि ने विवाह का हट किया, तो पूर्व जन्म में पिंगला ने विवाह नहीं किया, नहीं मैं तो प्रभु का आराधना ही करूंगी। बड़ी तीव्र आराधना आरंभ की। प्रौढ़ावस्था में पहुंची, एक बार अस्वस्थ हो गई। शरीर है, अनेक रोगों का घर है, अस्वस्थ हो गई तो जो घर पे जो माता पिता आदि थे उन्होंने वैद्य को बुलाया। युवक वैद्य था कोई, तो पूर्व में जो चिकित्सा की पद्धतियां थीं उनमें जैसे कभी नाड़ी देखना, माथे पर हाथ रखना, इस चिकित्सा की पद्धतियां थीं। तो वह युवक वैद्य आया, उस युवक वैद्य के मन में दोष आ गया। उसने नाड़ी हाथ पकड़ करके देखा, मस्तिष्क पर हाथ रखा, तो उसके जो मूर्छित जो कसाय थे वह कसाय पुनः उत्थित हो बैठे और उसके स्पर्श दोष मात्र से पिंगला के मन में यह भाव आ गया कि पुरुष का स्पर्श कितना सुखद है, मैं इससे वंचित रही।
मन ने पटक दिया। इतना भाव आया, वह अंतिम बेला थी और उसी समय उनका प्राण छूट गया, शरीरांत हो गया। और अंते यामति सागति, भगवान ने गीता में कहा, यम जम बाप स्मरण भावम त्यजत्यन्ते कलेवरम तम तमैवैत कौन्तेय सदा तद भाव भाविता। और उस भाव से भावित होकर के देह त्याग किया, अंत में मन ने धोखा दे दिया, तो कहाँ तो भगवत प्राप्ति हो रही थी और कहाँ द्वितीय जन्म में वैश्या की योनि में जन्म लेना पड़ा। परंतु भक्ति और भगवत भजन ये कभी नष्ट नहीं होते, वे वृथा नहीं जाते। उसके प्रभाव से पुनः दत्तात्रेय जी का संग प्राप्त हुआ। दत्तात्रेय जी वहां से विचरण करते हुए आ रहे थे। दत्तात्रेय जी के दर्शन मात्र से पिंगला के पूर्व संस्कार जागृत हो गए, वैराग्य के संस्कार। और दत्तात्रेय जी ने भी पिंगला की स्थिति को देखा और पूर्व जन्म का विचार किया, अरे ये तो बड़ी तपस्विनी है। तो दत्तात्रेय जी ने कृपा की, पुनः वह वैराग्य जागृत हो गया। महापुरुष चार प्रकार से कृपा करते हैं। दृष्टि से, किसी के ऊपर दृष्टि पड़ जाए, उनकी अनुग्रहमयी दृष्टि पड़ जाए, वह व्यक्ति को कल्याण हो गया निश्चित। वाणी से, उपदेश के माध्यम से, बोध कराने के माध्यम से कृपा करें। स्पर्श से आशीर्वाद आदि दे दिया, स्पर्श के माध्यम से कृपा करें। और स्मरण से, दूर हैं किसी व्यक्ति का यदि वह आत्मीय भाव से स्मरण कर लेते हैं, समझो उसका कल्याण हो गया। तो दत्तात्रेय जी ने देखा पिंगला को, अरे ये तो पूर्व की तपस्विनी है। और दत्तात्रेय जी की दृष्टि मात्र से पिंगला के पूर्व जो संस्कार थे वैराग्य के उदित हो गए। और पुनः पिंगला गीत आता है एकादश स्कंद में, और समस्त ऐषणाओं का त्याग करके ठाकुर जी के भजन में वह लग गई। तो कहने का तात्पर्य, मन ने धोखा दे दिया, स्वतंत्र साधन था, महत्पुरुष का आश्रय नहीं था। और अंत में उस भाव से भावित होकर के देह त्याग किया, तो कहाँ तो भगवत प्राप्ति हो रही थी और कहाँ किस स्तर पे आकर के आना पड़ा। तो साधन को आरंभ किया जाए। रूप गोस्वामी जी यहाँ पर कह रहे हैं कि तदनुराग जनानुगामी, यह पद विशेष है। उनके अनुरागी जनों का आश्रय लेकर के धाम में वास किया जाए और आराधना की जाए। पड़े रहो जो महापुरुष हैं उनकी चरण तल की सन्निधि में, उनके दर्शन मात्र से कल्याण हो जाएगा। अरे उनकी जूठन भी पालोगे उससे कल्याण हो जाएगा। उनकी जूठन मिलती रहे इतने मात्र से कल्याण हो जाएगा।
एक संत भय हैं सुख संप्रदाय में श्री चरणदास जी के शिष्य सहजोबाई के गुरु भाई श्री राम रूप जी, उनको एक पद है, शीत संत का पार उतारे। शीत जो संतन की जूठन प्रसादी है ना, वही पाते रहो, इतने मात्र से आपको सिद्धि प्राप्त हो जाएगी, भगवत प्रेम प्राप्त हो जाएगा, आपका कल्याण हो जाएगा। केवल उनकी जूठन प्रसादी पाते रहो, उनके चरण तल में पड़े रहो। शीत संत का पार उतारे, महाप्रसाद कहते हैं वाकू, बड़ भागी जो वाकू धारे। और बड़ा भाग्यशाली पुरुष है जो शीत प्रसादी को सेवन करे। जाकी महिमा नारद जाने और नाभा साखी वखाने। शीत प्रसादी की महिमा नारद जी जानते हैं अथवा नाभा जी जानते हैं। नारद जी महाराज अपना जो पूर्व चरित्र वर्णन करें भागवत में, तो वेदव्यास जी तो कहते हैं कि कोई साधन नहीं था, केवल एक साधन किया था, उच्चिष्ट लेपा ननुमोदितो द्विजैः सकृत्म भुंजे तदपास्त किल्बिषः एवं प्रवृत्तस्य विशुद्ध चेतसः तद्धर्म एवात्म रुचि प्रजायते। मेरी माता ब्रह्मवादी ब्राह्मणों की यहाँ दासी थी। चातुर्मास्य व्यतीत करने के लिए कुछ संतजन आए थे। उन संतों की मैं सेवा करता था और उनकी अनुमति से एक बार उच्चिष्ट लेपा, उनका जो उच्चिष्ट जूठन प्रसादी होती थी, उस जूठन प्रसादी को पा लेता था। सकृष्म भुंजे, उससे क्या लाभ हुआ? अपास्त किलविष, मेरे जो भी किलविष थे, जो भी प्रतिबंधक थे, वह दग्ध हो गए, वो नष्ट हो गए। तदपास्त किलविष। और एवं प्रवृत्तस्य विशुद्ध चेतसः तद्धर्म एवात्मरुचि प्रजायते। मेरा अंतःकरण शुद्ध हो गया और उन संतों की कृपा से भागवत धर्म में मेरी रुचि हो गई, केवल उनकी जूठन प्रसादी मात्र से। तो केवल पड़े रहो, संतों की जूठन प्रसादी भी लेते रहेंगे अतः कल्याण है जाएगा। या की महिमा नारद जाने और नाभा साखी बखाने। नाभाजी महाराज भी या के प्रमाण हैं। नाभाजी महाराज अग्रदेवाचार्य जी के शिष्य थे। बाल्यावस्था से सेवा में आ गए थे, तो संतों की सेवा में नियुक्त कर दिया और कहा तुम संतों की जूठन प्रसादी लिया करो। अग्रदेवाचार्य जी की सेवा में रहते थे। एक बार अग्रदेवाचार्य जी मानसी सेवा में श्री राम जी को माल्यार्पण करने जा रहे थे, बैठे थे और मानसी सेवा में माला बना करके श्री राम जी को पहनाने जा रहे थे। नाभा जी पंखा लेकर के हवा कर रहे थे।
इतने में कोई शिष्य था, व्यापारी था, जहाज से आ रहा था समुद्र में, तो भयंकर तूफान आया, जहाज घिर गया, घबरा गया। उसने गुरुदेव का स्मरण किया, गुरुदेव रक्षा करो। अग्रदेवाचार्य जी की वृत्ति खिंची और वह समुद्र तट पर पहुंच गए। श्री ठाकुर जी को माला पहना रहे थे मानसी सेवा में, सिद्ध महापुरुष थे, तो मानसी भाव में ही वह माला न पहना करके समुद्र तट पर पहुंच गए शिष्य की रक्षा के लिए। इधर नाभाजी भी इन मनोगत भावों को जान रहे हैं, तो नाभाजी ने कहा, गुरुजी वह शिष्य तो आपका सुरक्षित है। नाभाजी ने पंखा की हवा से ही उस जहाज को उस झंझावात से, तूफान से निकाल दिया सुरक्षित स्थल पर। तो गुरुजी ने देखा जहाज तो सुरक्षित है, तो नाभाजी बाहर से बोलते हैं कि गुरुदेव आपका शिष्य सुरक्षित है, आप पुनः अपनी सेवा में आएं, जानकी नाथ जी आपकी प्रतीक्षा कर रहे हैं, गर्दन झुकाए भाई कि कब आप माल्यार्पण करें। तो गुरुजी पुनः मानसी सेवा में आए, जानकी नाथ जी को माला पहनाई और उनको आश्चर्य हुआ कि मेरी मानसी सेवा में प्रवेश कौन कर गया। तो अग्रदेवाचार्य जी बोले, बोलियो कौन, लिया कौन बोला? तो नाभाजी बोले, वही जौन पालों सुकुमार से जो शीत दे दे, वही बोलो है जो आपने सुकुमार अवस्था से, बाल्यावस्था से संतन की शीत प्रसादी दे दे के जाको पालन पोषण किया है, वही आपको दास। तब तो अग्रदेवाचार्य जी को बड़ा आश्चर्य हुआ, बोले अरे अचरज भयो महा, यहाँ नो प्रवेश लयो, महान आश्चर्य, तुम यहाँ तक प्रवेश कर गए मेरी मानसी सेवा में। अरे गुरुजी शिष्य के मनोगत भावों को जान जाएं तो कोई बड़ी बात नहीं, गुरुजी अंतर्यामी होते हैं, परंतु शिष्य गुरुजी के मनोगत भावों को जान गया और गुरुजी की मानसी सेवा में प्रवेश कर गया, इतनी बड़ी सिद्धि नाभाजी को प्राप्त हुई संतन की जूठन प्रसादी मात्र से। अग्रदेवाचार्य जी बड़े प्रसन्न भये, उनने कही, अरे नाभाजी, जिन संतन की जूठन प्रसादी से तुमको इतनी सिद्धि प्राप्त हो गई, अब उन संतों की ही महिमा से मंडित किसी ग्रंथ की संरचना तुम करो, यह सिद्धि भी तुमको संतों की कृपा से ही प्राप्त होगी। तो कहने को तात्पर्य जूठन प्रसादी, शीत प्रसादी मात्र। वही रामरूप जी पद में कहते हैं, जाकी महिमा नारद जाने और नाभा साखी बखाने। स्वर्ग लोक में देवता तरसें, साकत नर कहो क्या पहचाने। देवता भी तरसते हैं जूठन प्रसादी के लिए हमको मिल जाए, लेकिन सुलभ नहीं है। और देवता ही नहीं, भगवान भी शीत प्रसादी लेते हैं संतन की।
सबरी जान, सबरी भक्त जान फल खाए, जूठे श्री भगवाना। सबरी के जो जूठे फल खाए थे ना, शीत प्रसादी की इच्छा जागृत भई, कहाँ शीत प्रसादी लाऊं, चलो सबरी के यहाँ चलें। सबरी भक्त जान फल खाए, जूठे श्री भगवाना, जाके महिमा सब ही गावत, भाकत सब ही गुनी सयाना। और अंत में कहते हैं चरण श्री रामरूप जी, शीत महात्म सबसे ऊंचा, सब तीर्थन सिर मोरी, राम रूप चरण दास जतावे, ता पाए बुद्धि होवे औरी। हम लोगों का सहज में विश्वास नहीं हो पाता, क्योंकि जो वस्तु सहज में सुलभ हो जाती है वह में शीघ्र विश्वास ना हो पावे। जो कठिनता से सुलभ होती है, जाके लिए बहुत परिश्रम करना पड़े, उसमें सहज में हम लोगों का विश्वास हो जाता है। सब तीर्थन सिरमौरी, सब सब तीर्थन से बढ़कर के शीत प्रसादी संतन की कहीं जूठन प्राप्त हो जाए। तो संतन की जूठन मात्र से जब इतनी बड़ी सिद्धि लाभ प्राप्त हो जाए। चरितामृत में एक बहुत सुंदर आख्यान आवे, यही शीत प्रसादी की महिमा को। एक कालिदास बहुत बड़े संत हुए हैं चरितामृतम में, बंग देश में, बंगाल प्रांत में, महाप्रभु चैतन्य देव के परिकर में। उन्होंने कोई साधन नहीं किया, केवल एक ही साधन था कि गौड़ देश जते है वैष्णवेर गण, ताहार सवार उच्छिष्ट करियाच्छिन भोजन। गौड़ देश में, बंग प्रांत में जितने वैष्णव थे, उनकी ऐसी अपार निष्ठा सीत प्रसादी के प्रति, गौड़ देश से जते है वैष्णवेर गण, संपूर्ण वंग प्रांत में उस समय तो एक धारा बह रही थी महाप्रभु चैतन्य देव के जमाने में, संपूर्ण वंग प्रांत ही वैष्णवमय हो गया था। तो वंग प्रांत में जितने वैष्णव थे, जते है वैष्णवेर गण, ताहार सवार उच्छिष्ट करियाछिन भोजन, उन संपूर्ण वैष्णवों का उन्होंने उच्छिष्ट लिया था। जहां भी सुन लेते जहां अमुक वैष्णव है, वहां पहुंचाते थे उच्छिष्ट लेने के लिए, उच्छिष्ट प्रसादी ले लेते थे। और उच्छिष्ट प्रसादी की महिमा वायु के बल से उनको ऐसी सिद्धि हो गई कि नित्य निरंतर उनकी वाणी से नाम संकीर्तन होता रहता था। कृष्ण नाम बिना ते नाय कहे आन, और कुछ शब्द निकलता ही नहीं था। निरंतर कृष्ण नाम उनकी वाणी से निकलता रहता था। कृष्ण नाम संकेते चलाए व्यवहार, से हो महाभागवत परम उदार। कोई व्यवहार की चर्चा भी करनी होती थी तो नाम के संकेत से, निरंतर नाम निकल रहा है हरि नाम, और नाम के संकेत से व्यवहारिक भी कोई कार्य चलाना होता तो वह करते थे। श्री रघुनाथ दास गोस्वामी जी के या ताऊ जी थे, एक वैष्णव थे जंगू माली, वो जाति के माली थे। इन्होंने सुन लिया वह परम वैष्णव है, उच्चिष्ट प्रसादी लेनी चाहिए। लेकिन वो तो बड़े दैन्य भाव से युक्त थे, कहाँ तो आप गोस्वामी कुल में महाराज, आपको मैं उच्चिष्ट प्रसादी कैसे दे सकूं? तो ये बड़ी युक्ति से उच्चिष्ट प्रसादी लेते थे। वैष्णवन के यहाँ भेंट लेकर के जाते, कोई कोई वैष्णव जैसे उच्चिष्ट प्रसादी नहीं देना चाहते, सामने लोगे तो उनको कष्ट होगा। तो जब वह वहाँ पर नहीं होते थे, पत्तल फेंकने के बहाने परोस करने के लिए आते, परोस करते करते हाथ को छुआ देते पत्तल में, अरे महाराज हाथ छू गया, हाथ धो के आ रहा हूँ। अंदर गए, प्रसादी ले लिया। जंगू माली के यहाँ आम लेकर के पहुंचे कालिदास जी, वह जाति से माली थे। अरे गोस्वामी जी आप हम ही को बुला लेते। बोले नहीं आज ऐसे ही इच्छा भाई, मैं चलो आयो, बहुत सुंदर आम है, ये आम आप पाओ। तो जैसी आपकी आज्ञा, ठाकुर जी को भोग लगायो और श्री कालिदास जी के सामने रखे। बोले नहीं हम तो खूब पाए के आए, आप पाओ। जंगू माली जी ने आम पाए। अब कालिदास जी ने शीत प्रसादी की याचना करी। जंगू माली ने कही देखो जी ऐसा तो ना है सके, आप उत्तम कुल में ब्राह्मण कुल में जन्म लिए हैं और हम एक सामान्य माली, हम अपनी जूठन कैसे दे दें आपको। अच्छा जी जैसी आपकी मर्जी। कालिदास जी निकल गए, चले गए। जब कालिदास जी गए तो पीछे पीछे जंगू माली उनको छोड़ने के लिए द्वार तक आए और द्वार तक छोड़ करके जब कालिदास जी ने कहा अब हम चले जाएंगे, आप आराम से घर में विराजो। जंगू माली लौटे तो कालिदास जी भी पीछे पीछे चले आए। अंदर घर में प्रवेश कर गए तो जंगू माली के जहाँ जहाँ चरण पड़े थे वहाँ से रज उठा करके अपने सिर पर लगा रहे हैं, अपने शरीर पर लेपन कर रहे हैं। और वहाँ के बाद में वहीं दरवाजे पर छिप गए। जंगू माली आम खाए के आए और दरवाजे के पास में जो कचड़े दानी थी वहाँ पर आम की गुठली और छिलका फेंक दिए। और छिलका फेंक के गए और ये तो पहले ही दरवाजे के पास में छिपे हुए थे, निकल के आए और वे सबरी गुठली ने उठा करके छिलकों को उठा करके खावे लग गए। शीत प्रसादी। और वह शीत प्रसादी की महिमा से जो इनको परम भागवत कहा गया, चैतन्य मृत, चैतन्य चरितामृत परम भागवत। महाप्रभु चैतन्य देव जगन्नाथ जी के दर्शन करने जाते थे तो चरण प्रक्षालन करके जाते थे, पैर धो करके जाते थे। गोविंद जो सेवा में थे उनसे कह देते थे, कोई भी जो भक्त चरणामृत लेने के लिए उद्यत होते थे मना कर देते थे, अरे भाई ऐसा मत करो। लेकिन एकमात्र भक्त थे कालिदास जी, उनको वह चरणामृत लाभ प्राप्त होता था। महाप्रभु जी उनको मना नहीं कर पाए। इतनी प्रियता, इतनी बड़ी सिद्धि केवल जूठन प्रसादी से। तो चैतन्य चरितामृत में तो कहो कि भगवान को जो भोग लगा के आप पाओ वह तो महाप्रसाद है।
भगवत उच्चेष्ट होए महाप्रसाद नाम, वाकु महाप्रसाद कहेंगे। और भक्त से सहेले महा महाप्रसाद आख्यान। भगवान को जो भोग लगाया जाए वह हुआ महाप्रसाद, और भक्तों का जो उच्चिष्ट शीत प्रसादी हुए बोले वह हुए महा महाप्रसाद। भक्त भुक्त शेष होवे महाप्रसाद नाम, और भक्तोच्छिष्ट प्रभु भुक्त शेष होवे महाप्रसाद नाम, और भक्तोच्छिष्ट शेष हिले महा महाप्रसाद नाम। यानी भगवान को भोग लगाए जावे वह महाप्रसाद, और भक्त वाकु पाए लें तो भक्तन की जो शीत प्रसादी होवे महा महाप्रसाद वाकु कहो जाए। कहने को तात्पर्य संतन की सन्निधि में पड़े रहें। रूप गोस्वामी जी कह रहे हैं ना, तदनुराग जनानुगामी, उनके अनुरागी जनों के संग में पड़े रहो, उनके चरण तल का आश्रय ले लो, कल्याण हो जाएगा। उनकी जूठन प्रसादी लेते रहो और साधन बने या न बने, जूठन प्रसादी भी लेते रहोगे कल्याण हो जाएगा। एक संग होता है खटमल संग, वह संग से बचे रहना चाहिए बस। खटमल संग यानी कि हम एकदम हम संतों के समीप में रहते हैं, संग में रहते हैं, अब तो कल्याण हो ही जाएगा। खटमल भी एकदम बहुत समीप में रहता है, खटियों में लगा रहता है, शरीर में लग जाता है तो खून चूस लेता है। खटमल जितना नज़दीक रहे उतना कोई और ना रह सके, लेकिन क्या वह संतों के संग से लाभान्वित हो पावे? संतों के समीप में रहकर संतों को पीड़ा ही देते रहे। तो ऐसा खटमल संग नहीं करना चाहिए कि हम संतन के समीप में पहुंच गए, ठाकुर जी की कृपा से, संतन की कई कृपा से वह सानिध्य हमको सुलभ हो गया और हम लोग अपनी राग द्वेष की आ, कला क्लेश की जो कलुषित वृत्तियां हैं उनसे उनको व्यथा पहुंचावें, उनको व्यवधान पहुंचावें। नित्य निरंतर वह ठाकुर श्री जी के चिंतन में तल्लीन है, उनको बाधा पहुंचाएं, उनके मन को अशांत करें, यह खटमल संग है। खटमल संग नहीं करना चाहिए। किसी भी प्रकार से हमारी कोई भी चेष्टा, कोई भी क्रिया ऐसी न हो जो उनके चित्त पे उसका भिन्न प्रभाव पड़े, उनको अशांति, उनको श्री ठाकुर जी के चरणों से पृथक उनका चिंतन हो। हमारी कोई भी व्यक्तिगत समस्या, छोटी छोटी समस्याएं, फालतू की बातें लेकर के हम लोग पहुंच जाएं और उनको व्यवधान पहुंचे, ऐसा नहीं करना चाहिए। ये खटमल संग होता है। आस्था से युक्त होकर के, श्रद्धा से युक्त होकर के उनके चरण तल को आश्रय ले लिया जाए। और ये तो सौभाग्य की बात है कि उनका सेवा लाभ प्राप्त हो जाए, सेवा करने का अवसर प्राप्त हो जाए। चलो सेवा नहीं बन पा रही तो कम से कम इतना तो मन में धारण करे लो कि हमारे कारण से कोई भी किसी प्रकार की वहाँ पर कोई अशांति न हो, वहाँ का जो एक सरस वातावरण है वह नीरस न हो।
हमारी अपनी जो राग द्वेष की कला क्लेश की वृत्तियां हैं, वहाँ पर अशांति में वातावरण पैदा न कर दें, यह सावधानी रखनी चाहिए। और बस पड़े रहें उनके चरण तल में, उनके जूठन प्रसादी लेते रहें, इतने मात्र से कल्याण हो जाएगा, सर्वसिद्धि सुलभ हो जाएंगी। तो श्री रूप गोस्वामी पाद कहते हैं वही तदनुराग जनानुगामी, संतों के चरणों का आश्रय लेकर के साधन आरंभ किया जाए और यही सर्वोत्कृष्ट उपलब्धि है। सभी शास्त्रन को सार है, संतों का सानिध्य उपलब्ध रहे। बस जय श्री राधे।